चलिए आज आपको लेज चलते हैं डाइजेशन से हाइड्रेशन की तरफ अब आपने ये समझ लिया कि डाइजेशन था हाइड्रेशन का मतलब है कि पानी तो जरूर होगा हमारी स्टोरी में विल्कुर सही सुना आपने गरम पानी की आज हम बात करेंगे गरम पानी अगर आप सुभा सुभा लेमन और हनी के साथ पीते हैं तो जो पेट निकला हुआ रहता है यानि की बेली फैट की समस्या से अगर आप बहुत परिशान है तो वो कहीं न कहीं दूर करने की कोशिश करता है और दूर हो भी जाता अगर आप शिद्दत से इसका इस्तमाल करते हैं वही गरम पानी अगर आज वाइन के साथ पीते हैं तो जो ब्लोटिंग की समस्या है बहुत लोगों को सुभा उठते उठते बहुत ब्लोटिंग हो जाती है उस तमस्या से काफी हद तक मुक्ती मिल सकती है कॉंस्टिपेशन की प्रॉब्लम में उससे काफी हद तक निजात मिल सकती है और अगर जीरा डालके आप पानी पीते हैं उबाल कर जीरे के साथ या फिस साबू जीरे के साथ तो आपको उसमें भी आराम मिलता है किस चीज में, डाइजेशन में बहुत लोगों को अपच की, एसी डिटी की प्रॉब्लम होती है, तो जीरा कहीं न कहीं उसको दूर करने में मदद करता है, अगर आप सौंफ के साथ पानी पीते हैं, तो आपका डाइजेशन अच्छा होता है, वो एंटी आक्सिडेंट होते ह और अगर यही गरम पानी हम खाना खाने के आदे घंटे बाद पीते हैं, तो उसके भी बहुत सारे फायदे हैं, जैसे अगर आपने कुछ ओली खा लिया है, कुछ बाहर का खालिया है, बटर का इस्तमाल जादा किया अपने खाने में, तो यह तैलिये चीजों को अंदर से गला देता है, यानि कि उसको पचाने में पूरी मदद करता है, आपका डाइजिस्टिस सिस्टम अच्छा करता है, तो यह सारे फायदे हैं, इसके अलाब अगर आप रात को गरम पानी पीते हैं, वो भी सिप सिप करके, तो आप अच्छी तरीकी से सो पाते हैं, आपके गरम पानी पीना शुरू करतीचे!